लो गाईज, आज हम बनाने वाले हैं सूर्जाना फली, ड्रम स्टिक, एकदम विलेज स्टाइल, यहाँ पर मैंने लिये हैं, दो टेबल स्पून राइस और दो बड़ी ओनियन, उसको मैंने कट कर लिया है, और अब हम इसे हलके तेल में फ्राइ करेंगे हैं, एकदम ज्याद सिर्फ कलर चेंज होने तक, यहाँ पर हमने लिया है अधरक लसन का पेस्ट, उसके साथ ही धनिये, दो चम्मच, एक चम्मच मिर्शी, लाल, पीसी हुई, आदा टीस्पून हल्दी, और साथ में स्वादनुसान नमक, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, देखिए गाईस, अब कड़ी अच्छे से गरम हो चुकी है, अब इसमें हम डालेंगे तीन से चार टेबल स्पून ओईल, देखिए हमने ओईल डाल चुके हैं इसमें, अब इसमें हम डालेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट, और थोड़ा इसे एक से दो मिन तक ऐसा ही फ्राय कर रहेंगे, बी पेस्ट डाल दिया है, और अब इसे मेक से करेंगे, और अब इसे थोड़ा भूनने देंगे, सच में बहुत टेस्टी बनती है यह सबजी, आप ट्राय जरूर करना, ड्रम स्टिक आपने बहुत तरीके की बनाई होगी, बट इस तरीके की जरूर ट्राय करना, देखिए गा यह दीखिए, बहुत ही बड़िया खुश्वा आने लगी है, अब यह जो कटोरी में चिपका हुआ है, हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा, पानी और फेरी से, ऐसे हिला के, इसी में डाल देंगे, नट को बेस्ट, थोड़ा सा भी हमें बेस्ट नहीं करना चाहिए, इसे कम से कम 2-4 मिनिट तक जब तक यह पूरा तेल नहीं छोड़ देता, फिर मस्ताला बुनने के बाद हमारा इसमें राइज और ओनियान पेस्ट डालेंगे, यह हमने इसमें एड कर दिया है, राइज और ओनियान पेस्ट, देखिए इसकी कंड़, यह रेखिए, किस तरीके से कलर चेंज हो चुका है इसका, थोड़ा थीक हो गया है, लेकिन आप इसमें पानी डाल के अराम से चला सकते हैं इसको ऐसे यह वापसे कलर चेंज कर देगा गाईज, बट रेली, टेस्ट सो गूट, देखिए गाईज, इसने ओईल छोड़ दिया है, पूरी तरीके से, स्टिक डाल देंगे, ड्रम स्टिक मैंने अल्रेडी पहले से बॉइल करके रखी थी, थोड़ा सो इसमें सॉल्ट डाल के उसको बॉइल किया था, वो लगबख पकी हुई है, और इसमें सिर्फ डाल रहें, और एक मिनिट इसमें पकने देना है, और उसके बाद इसे ओफ कर हैं, आप जितने मेंबर से हैं, हम एक्चुली में, फाइप मेंबर से हैं, तो इसलिए मैंने इतना पानी लिया है, इसमें पानी में उबाल आते ही, हम इसमें ड्रम स्टिक डाल देंगे, हमारा खाना बनके, रेडी हो जाएगा बस, आपको जादा कुछ नहीं करना है, प्ल थैंक यू, लाइक और सुस्क्राइब प्लीज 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 प्लीज